Ji, now we are going to discuss competencies for language and literacy. Language is very important to learn because the whole communication occurs through language. अब हमने इसके लिए भी ख़ास तौर पे कुछ competencies मेंशन की हैं अपने ECC के करिकुलम में, जिनमें सबसे पहले कॉम्पिटेंसी ये है कि children will engage in conversation with others and talk confidently about matters of immediate and personal interest. अगर कोई बच्चा बात ही नहीं करना चाहता या बात कर नहीं सकता तो वो तो कम्युनिकेट कर ही नहीं सकता, अपनी कोई दिल की बात, कोई मुश्किल, कोई मसला दूसरों से कह नहीं सकता। तो हमारी पूरी कोशिश ये है कि हमारे असातिज़ा बच्चों को बोलने पर उकसाएं और बोलने में उनकी मदद करें, ताकि वो अपनी हर बात अपने उस्ताद से, अपने माँ बाप से, अपने बहन भाइयों से और अपने दोस्तों से कह सकें। फिर दूसरी कॉम्पिटेंसी ये है कि children will describe objects, events and their plans for the day. अच्छा, आप देखिए बोलना क्या है, बोलने बोलने की सलाहियत तो होनी चाहिए, पर बोलना क्या है और कैसे और अच्छा बोलना क्या है, तो इसकी जो मश्क है या प्रैक्टिस है वो हमारे जो असातिज़ा हैं वो इस तरह से करवा सकते हैं कि जो इर्द गिर्द उनका एनवायरनमेंट है उनमें से मुख्तलिफ़ चीज़ों के बारे में उनसे बात करें, वो उनको डिस्क्राइब करें। मसलन आज दिन में क्या हुआ था, या फ़लाँ चीज़ आपको कैसी लगी, या ये गुड़िया जो है इसकी क्या बातें आपको अच्छी लगी हैं, और ये आपने जो गुड़िया का घर बनाया है आप क्या कर रहे हैं, असल में आपकी गुड़िया क्या कर रही है। तो ऐसे बहुत से छोटे छोटे वाक़यात और छोटी छोटी बातें हैं जो बच्चों को चीज़ों को डिस्क्राइब करने में मदद देते हैं। इससे उनकी लुग़त या वोकेबलरी में भी इजाफ़ा होता है। फिर हम कहते हैं जी children will enjoy listening to stories and poems, rhymes and make up their own stories and rhymes. ये बड़ी दिलचस्प बात है। बच्चे मौसीकी को बड़ा पसंद करते हैं, हम आवाज़ अल्फाज को बड़ा पसंद करते हैं, और फिर बहुत सी जो वोकेबलरी है वो हम बच्चों को छोटी छोटी नज़मों के थ्रू याद कराते हैं। वो चूँ चूँ चाचा, घड़ी पे चूहा नाचा, या मेरी गुड़िया नीली आंखें, ये इस तरह की छोटी छोटी नज़में हम बच्चों को सुनाते हैं तो उनके लुत्फ़ में इजाफ़ा होता है, वो उसको एंजॉय करते हैं, उनको बड़ा मज़ा आता है जब वो मौसीकी से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। और फिर ये कि जब वो कुछ नज़में सुनेंगे, कुछ अल्फाज बनाएंगे, तो आपने भी अक्सर देखा होगा कि बच्चे खुद से भी नज़में या कहानियाँ बनाने की कोशिश करते हैं। और ये इससे क्या होता है, उनकी जो सेंस ऑफ इमेजिनेशन है वो डेवलप होती है, उनकी तसव्वुरात की एक दुनिया बनती है पूरी। मसलन जब आप उनको कोई स्टोरी अलाउड या ऊंची आवाज़ में सुना रहे होते हैं तो उस वक्त वो उसको अपने जहन में एक तस्वीर बनाते हैं कि भाई अच्छा यूं हुआ होगा, यूं जंगल है, उसमें यूं शेर आ रहा था, अच्छा वो शेर कैसा होगा। और कई दफ़ा उनको उनके अपने कॉन्सेप्ट्स होते हैं, जिस तरह से आप शेर को समझते हैं वो नहीं समझ सकते, लेकिन उनके कुछ अपने कॉन्सेप्ट्स होते हैं। अब जब वो स्टोरी सुनते हैं या नज़में सुनते हैं तो फिर वो ख़ुद से अपनी नज़में, अपनी स्टोरीज़ जब अकेले बैठे हों या दूसरों के अंदर बैठे हों तो बनाने की कोशिश करते हैं।
फिर ये कि अगली कॉम्पिटेंसी है कि children will enjoy age appropriate books and handle them carefully. भाई ये भी बहुत ज़बरदस्त है कि हमें उनमें मुताले की आदत पैदा करनी है। अब देखिए, ज़रूरी नहीं कि बहुत बड़ी बड़ी किताबें जो हैं वो बच्चों को दी जाएं। शुरू शुरू में जब बच्चे अभी छोटे छोटे अल्फाज या आप यूँ समझे हिज्जे करना शुरू करते हैं तो उस वक्त उनको बहुत ऐसी आसान किताबें दी जाती हैं जो दो लफ्ज़ों या एक एक फ़िक्रे पर मुश्तमिल होती हैं। तस्वीरें बहुत बड़ी बड़ी, बड़ी खूबसूरत अट्रैक्टिव बुक्स। और फिर ये कि बच्चा उसको पढ़ेगा कैसे, वरक कैसे पलटेगा कि भाई वो ख़राब ना हो, दोहरा ना हो, ख़राब ना हो, और फिर हर जो सफ़े पे नई तस्वीर होगी उसको अप्रिशिएट कैसे करना है। अगर एक उस्ताद उसके सामने अप्रिशिएट करेगा उसको कि देखो कितनी खूबसूरत तस्वीर है, यहाँ क्या बना है, या घोड़ा बना हुआ है, वो तो जंगल में मौजूद है, जंगल में और क्या क्या चीज़ें हैं, दरख्तों पे और क्या बैठा है, तो उसका एक ख़याली दुनिया जो है वो बनती है। तो फिर जब किताब पढ़नी और उसको हैंडल करने आएगी तो वो सारी ज़िंदगी के लिए उसकी एक लर्निंग होगी। मसलन अगर शुरू शुरू में किताबें पढ़ने का शौक़ पड़ जाए तो फिर आप सारी उम्र किताबें पढ़ने का शौक़ रखते हैं। Children will understand how books are organized. जब किताबें पढ़ेंगे और उनको ध्यान से रखेंगे, सजा के रखेंगे कि वो ख़राब ना हो, तो एक उनके अंदर तरबियत का अंसर पैदा हो जाएगा कि पढ़ना कैसे है, फिर पढ़ने वाली जो किताबें हैं उनको कितनी एहतियात के साथ रखना है, और उनकी दिलचस्पी उसमें बढ़ेगी और फिर उनकी ज़िम्मेदारी भी बढ़ेगी कि भाई हमें अपने अपनी चीज़ों चीज़ों का ध्यान कैसे रखना है। जब हम उनसे अच्छा सा फ़ायदा उठाते हैं तो फिर हमें उनका ख्याल भी करना है। फिर children will recognize familiar words in simple text. तो जो हमारी लैंग्वेज की कॉम्पिटेंसीज हैं वो इमेजिनेशन तो उसमें है ही, लेकिन जब हम कोई भी स्टोरी या राइम बच्चों को सुनाते हैं तो उसमें नए अल्फाज हैं और नए तरीके से इस्तेमाल हुए हुए हैं, तो बच्चे वहाँ से वोकेबलरी सीखते हैं, लुग़त सीखते हैं, फिर उनको अपने अल्फाज में इस्तेमाल करते हैं, और इस तरह से जो आम उनकी ज़िंदगी की गुफ्तगू है रोज़मर्रा की, उसमें भी वो अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, उनको पहचानते हैं, तो उनको उनकी ज़बान में फ़साहत या फ्लुएंसी पैदा होती है। फिर अगली हमारी कॉम्पिटेंसी है कि children will use pictures, symbols and familiar letters and words to communicate meaning, show awareness of some symbols, letters and words for the different purposes of writing. तो जैसे हमने अर्ज़ किया था कि फोनेटिक्स और फोनेम्स की बात की थी लैंग्वेज लर्निंग में, फोनेम्स में जहाँ हम सिर्फ बच्चों को आवाज़ों से या हिज्जों की, जैसे हमने कहा कि हिज्जों की आवाज़ों से उनको मुतारिफ़ करवाते हैं, बिल्कुल उसी तरह उनको तस्वीरों से और सिंबल से भी हम मुतारिफ़ करवाते हैं कि कौन सी आवाज़ कौन से लेटर को ज़ाहिर करती है या कौन सी तस्वीर को ज़ाहिर करती है और किस तरह से हम उनके जो मुख्तलिफ़ सिंबल्स हैं उन सिंबल्स को किस तरह से डिपिक्ट कर सकते हैं। तो जैसे मैंने अर्ज़ किया कि जैसे इशारे हैं जहाँ पे गाड़ी रुकती है, सुर्ख बत्ती है, फिर जर्द बत्ती है, फिर सब्ज़ बत्ती है और वहाँ फिर हम गाड़ी चला लेंगे और रोक देंगे, तो ये सिंबल्स हैं। तो इन सिंबल्स को समझने में और जो तस्वीरों की शक्ल में किताबों में सिंबल्स दिए होते हैं उनको समझने के लिए लैंग्वेज कॉम्पिटेंसी होना बहुत ज़रूरी है।